सोशल मीडिया आज के समय में bollywood स्टार्स को लोगों से जोड़ के रखने के लिए जहां फायदेमंद है, तो दूसरी तरफ कभी-कभी ये सितारों के लिए मुसीबत का सबब बन गया है। कई बार bollywood सितारों के नाम पर फेक आईडी बनाकर कई लोग उसका गलत इस्तेमाल करते हैं। हाल ही में अब ऐसा एक मामला सामने आया है Vidya Balan का, जहां उनके नाम पर एक शख्स ने सोशल मीडिया पर लोगों को बेवकूफ बनाकर ठगी की है। इस शख्स के खिलाफ विद्या ने मुंबई पुलिस में अपनी शिकायत दर्ज कराई है। बता दें कि समाचार एजेंसी एएनआई ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर जानकारी शेयर करते हुए बताया कि Vidya Balan ने हाल ही में मुंबई के खार पुलिस स्टेशन में एक अनजान शख्स के खिलाफ एफआईआर लॉन्च की है। रिपोर्ट में बताया गया कि Vidya Balan के नाम से एक शख्स ने इंस्टाग्राम पर फेक आईडी बनाई थी, जहां पर वो लोगों से पैसों की डिमांड कर रहा था। इतना ही नहीं, वो शख्स Vidya Balan के नाम पर सिर्फ पैसों की ठगी नहीं कर रहा था, बल्कि उन्हें नौकरी दिलाने का वादा भी कर रहा था। मुंबई पुलिस ने आईपीसी की धारा 66 के तहत ये मामला दर्ज कराया है। Vidya Balan फिल्मों में भले ही इन दिनों कम नजर आ रही हो, लेकिन वो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव है। Vidya Balan के इंस्टाग्राम पर 9 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स है। वो आए दिन फैंस के साथ मजेदार रील्स शेयर करती हैं। Vidya Balan की फिल्मों की बात करें तो एक्ट्रेस एक बार फिर से जल्दी ही बड़े पर्दे पर मंजुलिका बनकर लौटने वाली है। कुछ दिनों पहले कार्तिक आर्यन ने भूल भुलैया 3 में ओरिजिनल मंजुलिका का वेलकम किया था।